बिस्मिल्ला इरुरह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकुम, तोड़े अवर टॉपिक इस सैट, पहले हम बात करेंगे के हम सैट क्यों पढ़ते हैं, मतलब सैट की डिली लाफ एक्जेम्पल्स क्या हैं, और फिर हम बात करेंगे सैट क्या होते हैं, आपने मुक्तलिफ किसम की फिशिस देखी होंगी एक्वेरियम में, वो एक्वेरियम एक सैट है, उन डिफरेंट काइंड्स ओ फिशिस का, या फिर जब आप कोर्स परचेस करन जाते हैं, तो वो सेल्समेंट आपको एट क्लास की तमाम सब्जेक्स की बुक देगा, वो कहलाएगा सैट ऑफ बुक ऑफ क्लास एट, अब बात करते हैं, वाट इस सैट, सैट इस कलेक्शन ऑफ एलिमेंट्स विच मस्ट बी वेल डिफाइन एंड डिस्टिंग, हम इस सैट बनाते हैं, नेम ओफ ओशियंस का, देर आर फाइफ ओशियंस इन दी वर्ल्ड, नमबर वन पैसिफिक, नमबर टू, अट्लांटिक, नमबर थ्री, इंडियन, नमबर फोर, सौधरन, नमबर फाइव, आर्क्टिक, अब बात करते हैं, सैट की डेफिनेशन के दूसरे ह कि सैट की एलिमेंट्स वेल डिफाइन हो, मिसाल के तौर पर अगर हम सैट ओफ डेज बनाएं, जिसमें हम शामिल करेंगे, बंडे, ट्यूजडे, वैनिजडे, थर्जडे, फ्राइडे, सरडे, एंड जैनवरी, इस सैट को हम वेल डिफाइन नहीं कह सकते, क्यूंकि हमने स संडे शामिल कर लें, तो ये सैट वेल डिफाइन कहलाएगा, वेल डिफाइन को और अच्छे से समझने के लिए, अगर मैं आप से कहूं कि सैट ओफ एक्सिलेंट इस्टूडेंट बनाएए, तो सैट वेल डिफाइन नहीं कहलाएगा, क्यूंकि 90 मार्क स्कोर करने वाला भ एक्सिलेंट हो सकता है, अगर मैं इसमें कंडिशन अप्लाए कर दूँ कि वो स्टूडेंट जिनोंने 50 मार्क से ज़्यादा स्कोर किया हैं, वो एक्सिलेंट इस्टूडेंट हैं, तो फिर वेल डिफाइन सैट बन सकता है, अब बात करते हैं सैट की डेफनिशन के तीसरे ह कि सैट के एलिमेंट्स डिस्टिंक्ट हो, मतलब एलिमेंट में रिपीटिशन ना हो, मिसाल के तोर पर हम सैट बनाते हैं फ्रूट्स का, जिसमें हम शामिल करेंगे एपल, औरेंज, बनाना, पाइनेपल, मैंगो, स्ट्रॉबेरी, वाटरमेलन, एपल, ये भी सैट नहीं कि केलाएगा, क्यूंकि इसमें डिस्टिंक्ट नहीं है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर दो बार एपल शामिल किया है, अगर हम रिपीटिशन खतम कर दें, अब ये सैट केलाएगा, तो आज हमने समझा, सैट इस अ कलेक्शन ओफ वैल डिफाइन एन डिस्टि अब्जक्स और अलिमेंट।